हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका MS-EXCEL के भाग 23 में। तो पहला क्वेश्चन है, किसी सक्रिय कक्ष या श्रेणी के निचले दाएं कोने में छोटे काले वर्ग द्वारा क्या प्रस्तुत किया जाता है? Copy handle, fill handle, insert handle या फिर बॉर्डर। तो इसका आंसर है फिल हैंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सेल में डाटा श्रृंखला को किस रूप में परिभाषित किया गया है? A type of chart, a cell reference, a collection of related data, a division of result. तो इसका आंसर है a collection of related data. Next question है, एक्सेल में फॉर्मेटिंग टूलबार पर फिल कलर बटन का प्रयोग क्या प्रयोग है? To insert a background, to add borders, to select a distribution of figures, to add shading और कलर टू अ सेल रेंज। तो इसका आंसर है टू ऐड शेडिंग और colour to a cell range. Next question है, एक्सेल के हेल्प मेन्यू में निम्नलिखित में से कौन सी टैब्स पाई जाती है? Contents tab, answer wizard tab, index tab या फिर नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर है none of the above. Next question है, लेबल्ड कॉलम्स तथा रोज के साथ एक ग्रिड है, डायलॉग बॉक्स, वर्कशीट्स, क्लिपबोर्ड या फिर टूल बार। तो इसका आंसर है वर्कशीट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, active cells is defined by a bold border around the cell, receives the data the user entered, it is the formula bar, only A and B. तो इसका आंसर है only A and B. Next question है, कौन सा फंक्शन मूल्यह्रास, वापसी की दर, भविष्य मूल्यों तथा ऋण भुगतान मात्रा की गणना करने के लिए उपयोग किया जाता है? लॉजिकल, मैथ है, ट्रिग्नोमेट्री, स्टैटिस्टिकल, फाइनेंशियल। तो इसका आंसर है फाइनेंशियल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी सेवन बी नाइन दर्शाता है cells B seven and cells B nine only, cells B seven through B nine, cells B eight only. तो नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर है cells B seven through B nine. Next question है, कैंसल तथा इंटर बटन पर प्रकट होते हैं title bar, formula bar, menu bar या फिर शीट्स टैब। तो इसका आंसर है फार्मूला बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रो डाटा को कॉलम में या कॉलम डाटा को रो में कौन सा फंक्शन प्रदर्शित करता है? हाइपरलिंक, इंडेक्स, ट्रांसपोज, रोज। तो इसका आंसर है ट्रांसपोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आप एक एक्सेल फाइल को वर्ड डॉक्यूमेंट में खोलते हैं डाटा होता है hyperlinked, placed in a word table, linked, embedded. तो इसका आंसर है placed in a word table. Next question है, फंक्शन को छोड़कर सभी फंक्शन में उत्तर सत्य अथवा असत्य अथवा असत्य रूप में आता है, इफ एंड और नॉट. तो इसका आंसर है इफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्रोज मेन्यू से रन तथा एग्जीक्यूटेड होते हैं, इंसर्ट, फॉर्मेट, टूल्स या फिर डाटा। तो इसका आंसर है टूल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप मेन्यू से कंसोलिडेट चयन करके कंसोलिडेट डायलॉग बॉक्स को खोल सकते हैं, इंसर्ट, फॉर्मेट, टूल्स या फिर डाटा। तो इसका आंसर है डाटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक एक्सेल फाइल एक वर्कबुक कहलाती है क्योंकि it can contain and data, it can be modified, it can contain many sheets including worksheets and chart sheet, you have to work hard to create it. तो इसका आंसर है it can contain many sheets including worksheets and chart sheets, इसका आंसर है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। धन्यवाद।